हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, आज आपको इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक करवाया जाएगा, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। क्या करवाया जाएगा? Female reproductive system. इसके बाद बच्चों ये टॉपिक प्रॉपर तरीके से खत्म हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके एक दो टॉपिक जो छोटे छोटे हैं वो मैं अभी यहीं पे ओरल पढ़ के सुना दूंगा। फिर ये आपको नोट्स आपको पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगी और आपका प्रॉपर तरीके से ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, ठीक है। देखिए मैं बना देता हूँ, ठीक है बच्चों, थोड़ा सा गलत भी बन रहा है, ठीक है ना, तो आप थोड़ा देख लेना डायग्राम, ठीक है। ये यहाँ पे जॉइंट होता है जहाँ तक मुझे पता है, ठीक है। वेजाइना, सर्विक्स, हाँ सर्विक्स जॉइंट होता है, ठीक है। ये होता है यूटेरस, ये होता है ओविडक्ट या ओवेरी, ठीक है। ये होता है फिलोपियन ट्यूब, ट्यूब, ओविडक्ट नहीं होता, ये ओवेरी ही होता है। ये होता है ओविडक्ट मतलब फिलोपियन ट्यूब, ठीक है, बस यही होता है। हिंदी में भी लिख देता हूँ, हाँ जी, फिलोपियन ट्यूब, अंडवाहिनी, ओवेरी, अंडाशय, यूटेरस गर्भाशय, सर्विक्स क्या होता है भाई, ग्रीवा, और वेजिना क्या होता है, योनि। ठीक है, ये है बच्चों आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। ठीक है, अब ध्यान से समझेंगे बच्चों कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या होता है। प्यारे बच्चों ये क्या है, आपको जैसे कि मैंने प्यूबर्टी के बारे में बताया था कि एक एज आने के बाद बॉडी में चेंजेस आते हैं। जैसे जो फीमेल की बॉडी होती है, गर्ल्स की जो बॉडी होती है, उनमें दस से 10 से 12 साल की एज में क्या होता है, उनकी बॉडी में चेंजेस आना शुरू हो जाती हैं। 10 से 12 साल की एज में क्या होना शुरू हो जाता है, चेंजेस आना शुरू हो जाता है बच्चों। और वो चेंजेस किस तरह के होते हैं, जैसे स्किन का सॉफ्ट होना, वॉइस का सॉफ्ट होना, ठीक है, और क्या भाई, और क्या, जैसे वेरियस पार्ट्स में फैट जमा होना, ठीक है, अडल्टहुड बिगिंस होना, प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन हार्मोन का बिगिन होना, ठीक है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल का चलना, ये सारे चीजें इसमें इंक्लूड हो जाती हैं। तो मेंस्ट्रुएशन साइकिल क्या है वही आज हम समझने वाले हैं। तो देखिए बच्चों ध्यान से देखिएगा कि जैसे ही कोई फीमेल की एज 10 से ट्वेल्व ट्वेल्व की एज में आती है तो उसमें एक मेंस्ट्रुएशन साइकिल चलती है, जिसमें होता क्या बच्चों, 10 से 12 साल में आने के बाद ये आप जो ओवेरी होती है ये मैच्योर होना शुरू हो जाती है और इसमें से एग रिलीज होना शुरू हो जाते हैं। ओवेरी में से, अंडाशय में से क्या एग रिलीज होना शुरू हो जाते हैं। और जब वो एग रिलीज करते हैं तो एग रिलीज जब करेंगे तो वो यहाँ पर आके बैठ जाएगा, एग रिलीज करेंगे वो यहाँ पर आके बैठ जाएगा, कहाँ पे, फिलोपियन ट्यूब में। ठीक है, इस एग को बनने में लगभग दस, आठ से दस दिन लग जाते हैं। लगभग कितने लग जाते हैं, 8 से 10 दिन के आसपास इस एग को बनने में लग जाते हैं। ठीक है बच्चों, अब क्या होता है कि जब ये एग प्रॉपर तरीके से बन जाते हैं, ठीक है, तो ये क्या बनता है, ये इनके बॉडी में जो भी ये लोग खाना खाते हैं तो इनके कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, इन सब चीजों को मिलके ये इनका बनता है in the form of blood, in the form of blood, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा हिस्सा ब्लड से इस तरीके से ये पूरा भर जाता है। ठीक है, सॉफ्ट इनर लाइनिंग बन जाती है, मतलब पूरे के पूरे ये भर जाता है, ब्लड से भर जाता है, और ये पूरा एग भी इसी तरीके से इनके प्योर ब्लड से बन जाता है, जो भी ये फूड खाते हैं। ठीक है, और ये बनने में लगभग 8 से 10 दिन ले लेता है। अब बच्चों जब 8 से 10 दिन लेने के बाद ये यहाँ पर एग बन जाता है और यहाँ पर रिलीज हो जाता है, तो फिलोपियन ट्यूब के पास आके वेट करता है। कितने दिन के लिए वेट करता है? लगभग 3 से 5 दिन के लिए वेट करता है। अब जब ये 3 से 5 दिन के लिए वेट करेगा तो ये किस चीज का वेट करेगा? स्पर्म का, कि कोई स्पर्म आए और इसके साथ क्या करे भाई, कोलिजन कर ले, हिट कर ले, फर्टाइल कर ले, फर्टिलाइज कर ले, तो ये क्या बनाएगा, एक न्यू बॉर्न बेबी को जन्म देने के लिए लायक हो जाएगा, यानी जाइगोट बना सकता है। लेकिन बच्चों 3 से 5 दिन में अगर इसको स्पर्म नहीं मिलता है तो ये प्रॉपरली मैच्योर हो जाएगा और क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। प्रॉपरली मैच्योर होकर क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। ये सारा का सारा क्या हो जाएगा भाई, एग ब्रेक हो जाएगा, और ब्रेक होके ये पूरा का पूरा जो ब्लड है ये यहाँ से बाहर निकलना शुरू हो जाएगा।
ठीक है, बॉडी से क्या हो जाएगा, बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। इसमें भी तीन से पांच दिन ऑलमोस्ट लग जाते हैं, ठीक है। और ये सारा का सारा ब्लड तीन से पांच दिन में क्या हो जाता है बच्चों, खाली हो जाता है, ठीक है। और इसी प्रकार फिर जब ये पूरा ब्लड खाली हो जाएगा, ये दोबारा फिर एग ऐसी रिलीज करेगा जिसमें वो फिर से आठ से दस दिन लेगा, जो लगभग आठ आठ क्या हो गया भाई, सोलह और छह, सोलह और छह कितने हो गए, लगभग बाईस, ठीक है। और ये कितना हो गया, लगभग तीस। तो यानी एवरेजली देखा जाता है कि पच्चीस से अट्ठाईस दिन तक ये साइकिल पूरा हो जाता है। ये साइकिल कब तक पूरा हो जाता है, पच्चीस से अट्ठाईस दिन। कैसे साइकिल पूरा हुआ, पहले एग रिलीज हुआ, आठ से दस दिन, जो भी ग्यारह बारह दिन भी लग जाते हैं, ठीक है। फिर तीन से पांच दिन वो वेट करेगा यहाँ पर आके कि हाँ भाई कोई स्पर्म आए और इससे कोलाइड करे, फर्टाइल करे। लेकिन अगर नहीं मिलता है तो फिर से वो क्या करेगा, तीन से पांच दिन में ये सारा टूट के, ठीक है, ये सारा ब्लड क्या करेगा, बॉडी से क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। फिर बचेगा बच्चों ये दिन आठ से दस दिन, इसमें क्या करेगा भाई, इसमें ये दोबारा बनाना शुरू करेगा। और यही चीज साइकिल बार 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 पच्चीस से अट्ठाईस दिन में यही साइकिल बार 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 चलती रहती है। और बच्चों इसी को मेंस्ट्रुएशन साइकिल कहा जाता है, जो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की वजह से कंट्रोल किया जाता है, ठीक है, ठीक बच्चों। अच्छा, अब हाल, हाल अगर मान लो, मान लो उसको स्पर्म मिल गया तो क्या होगा? ये तो भाई मैंने मेंस्ट्रुएशन साइकिल बता दी आपको, लेकिन इन केस अगर मान लीजिए उसे स्पर्म मिल जाता है तो क्या होगा, तो आओ वो भी पता कर लेते हैं भाई, ठीक है, वो भी पता कर लेते हैं। इन केस मान लीजिए एग है और इसको भाई स्पर्म एंटर कर गया, स्पर्म एंटर कर गया और भाई ये इसमें हिट हो गया, इसमें कोलाइड हो गया। अब जैसे ही स्पर्म क्या करेगा, एग से हिट करेगा, कोलाइड करेगा, भाई फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। और आपको मैंने बता रखा है कि जब भी मेल गैमेट फीमेल गैमेट से मिलेगा, नर युग्मक मादा युग्मक से मिलेगा, तो क्या बनाता है, जाइगोट बनाता है, युग्मनज बनाता है। क्या बनाता है, युग्मनज, ठीक है भाई, युग्मनज बनाता है, जाइगोट बनाता है। मतलब जैसे ही ये इससे आके टकराएगा, टकराते ही क्या बन जाएगा, जाइगोट बन जाएगा, कई सारे हॉलो सेल्स में कन्वर्ट हो जाएगा और उनमें से कोई एक सेल इसके अंदर रह जाएगा, किसके अंदर, इस बॉडी के अंदर, और बाकी सारे सेल बॉडी से बाहर निकल जाएंगे। और फिर वो सेल यहां पर किस पे, ये सेल जब कोलाइड होके एक ऐसा सेल बनाएगा जो भाई जिसके अंदर क्या होगा भाई, बच्चे की यानी जो भी बेबी होगा उसकी नींव पड़ जाएगी, और वो सेल यहां पर आके टिक जाएगा, किसमें, यूटेरस में। और उस टाइम पे ये यूटेरस ना बिल्कुल क्या हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, गद्दीदार हो जाएगा इस टाइप का।
और वो क्या करेगा, इस सेल को बॉडी के अंदर क्या कर देगा, इस यूटेरस के अंदर एम्बेड कर देगा, धसा देगा, एम्बेड कर देगा। कौन? ये पूरा का पूरा जो सेल है, ये पूरा का पूरा जो हॉलो सेल है जिसमें अब किसी न्यू बेबी का मतलब जन्म हो सकता है, ये पूरा किसके अंदर भाई फिट हो जाएगा, यूटेरस के अंदर फिट हो जाएगा, एम्बेड हो जाएगा, धस जाएगा, ताकि इसे किसी भी प्रकार की क्षतिग्रस्त ना हो या किसी प्रकार का चोट या किसी प्रकार की भाई हानि ना पहुंचे। तो ये भाई हॉलो सेल इसके अंदर आके टिक जाएगा। अब टिकने के बाद क्या होगा कि यूटेरस गर्भाशय पूरी तरीके से सॉफ्ट हो जाएगा, है ना, यानी जैसे रुई के गद्दे होते हैं नए नए, बिल्कुल वैसे ही उस टाइप से इसको पूरी तरीके से सिक्योर कर दिया जाएगा। किसको? इस भाई क्या, किसको? जाइगोट को। जो जाइगोट इसके अंदर आके धस जाएगा उसे कहेंगे एम्ब्रोयो। क्या कहेंगे? एम्ब्रोयो, ठीक है। हिंदी में कहेंगे भ्रूण, हिंदी में क्या कहेंगे? भ्रूण, ठीक है जी। ये इसके अंदर आके क्या हो जाएगा? एम्बेड हो जाएगा। कौन? एम्ब्रोयो, ठीक है। भ्रूण आके इसमें एम्बेड हो जाएगा। अब धीरे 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 क्या होगा बच्चों, इसके अंदर एक बेबी की नींव पड़ जाएगी, ठीक है, और बेबी के पेट से एक डिस्क LIKE स्ट्रक्चर जुड़ जाएगा, जो कहा जाता है कि बच्चे को मां के पेट से जोड़ा जाता है, ऐसा बोलते हैं। कौन? ये डिस्क LIKE स्ट्रक्चर। ये क्या करेगा, आप बच्चे को मां के शरीर से जोड़ देता है, ठीक है, ये डिस्क LIKE स्ट्रक्चर। अब इस डिस्क LIKE स्ट्रक्चर का नाम क्या है? तो बच्चों इस डिस्क LIKE स्ट्रक्चर का नाम है प्लेसेंटा। क्या नाम है? प्लेसेंटा, हिंदी में अपरा, ठीक है जी। प्लेसेंटा नाम है इस डिस्क LIKE स्ट्रक्चर का, चकती नुमा संरचना का, जो बच्चे को मां के शरीर से जोड़ता है। मतलब यानी अगर मां खाना खाएगी तो इसी के थ्रू बच्चे का न्यूट्रिशन होगा, और जब बच्चा कोई वेस्ट प्रोडक्ट बाहर निकालेगा तो इसी प्लेसेंटा के द्वारा वो मां की बॉडी से भी क्या हो जाएगा, वेस्ट बाहर निकल जाएगा। तो मतलब खाना और जो भी उसका वेस्ट बाहर निकालना है वो सब इसी प्लेसेंटा के द्वारा होता है। और बच्चों, बच्चे, इस बच्चे का जो ये प्लेसेंटा के थ्रू जो बच्चा जुड़ा हुआ है, इसका यहाँ पे नौ महीने तक रह के अपना न्यूट्रिशन करना, अपने आप को डेवलप करना इम्प्लांटेशन कहलाता है। क्या कहलाता है? इम्प्लांटेशन। क्या कहलाता है? इम्प्लांटेशन कहलाता है। हिंदी में रोपण कहलाता है। क्या कहलाता है? रोपण। कि भाई माँ के पेट में रह के नौ महीने तक ये इसमें रहेगा और अपना न्यूट्रिशन करेगा, अपने आप को डेवलप करेगा, हर वीक एक नई चेंज देखने को मिलेगा। तो धीरे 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 जो चेंज देखने को मिलेगा उसी को इम्प्लांटेशन कहते हैं, ठीक है, रोपण कहते हैं कि भाई इसमें माँ, माँ के पेट में बच्चे ने अपने आप को डेवलप किया, और डेवलप जिससे होता है उसे कहते हैं प्लेसेंटा। पल्ले पड़ गई बात भाई। इस तरीके से नाइन मंथ में जब ये बेबी पूरी तरीके से डेवलप हो जाएगा तो ये बॉडी से बाहर आ जाएगा, और भाई क्या होगा, एक क्या फिर आ, फिर ये मेंस्ट्रुएशन साइकिल दोबारा बिगिन हो जाएगी। जैसे ही ये बच्चा यानी बाहर आ जाएगा तो दोबारा बिगिन हो जाएगी, और जब तक ये इसके अंदर है तब तक ये साइकिल दोबारा बिगिन नहीं होगी, लेकिन जैसे ही बाहर आ जाएगा फिर कुछ समय बाद ये क्या होगा भाई, ये बिगिन हो जाएगी, दोबारा शुरू हो जाएगी। कोई दिक्कत?
कोई परेशानी हो तो बच्चों पूछना, वैसे तो मैंने इसके अंदर सारी चीजें आप लोगों को बता दी, ठीक है। अब इसे नोट कर लीजिए, या नोट करने की जरूरत नहीं है, पीडीएफ में मैंने सारा लिख रखा है, बस अब समझा देता हूँ एक एक करके सारी बातें, ठीक है। हम्म, अब आता है बच्चों बर्थ कंट्रोल मेथड। अब क्या आता है? Birth control method. तो बच्चों बर्थ कंट्रोल मेथड में मैं आपको बता दूं कि बर्थ कंट्रोल किस तरीके से किया जाता है। तो एक है बैरियर मेथड। बैरियर मेथड में क्या होता है कि स्पर्म को भाई या आ, हाँ स्पर्म को एग तक पहुंचने नहीं दिया जाता है। मतलब क्या, ये सबसे सुरक्षित सबसे सेफ मेथड है। जैसे मेल मेल द्वारा कॉन्डोम और फीमेल द्वारा डायफ्राम यूज कर लिया जाता है, जिससे क्या होता है स्पर्म एग तक पहुंच ही नहीं पाता, और जब पहुंच ही नहीं पाएगा तो फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। अगला आता है केमिकल मेथड। ये क्या होता है भाई, इसमें गोलियां होती हैं, ओरल पिल्स होती हैं, वेजिनल पिल्स होती हैं। ओरल पिल मतलब मौखिक गोलियां, गोलियां खा के उसको क्या करना भाई, खत्म कर देना पूरी तरीके से, कि भाई अगर पिल्स खा ली और भाई जो भी फर्टिल, फर्टाइल हुआ है या फर्टिलाइजेशन नहीं भी हुआ तो स्पर्म को मार देते हैं वो, ठीक है, गोलियों के द्वारा। और भाई एक होता है वेजिनल पिल, वो क्या करते हैं, एक्सपर्ट डॉक्टर के द्वारा फीमेल अपनी बॉडी में वेजिना में भाई वो डिवाइस लगवा लेती है, जिससे स्पर्म जैसे ही एंटर करता है वो क्या हो जाता है, डेथ हो जाती है उसकी, मर जाता है, तो फर्टिलाइजेशन होने की कोई संभावना नहीं रहती। अगला होता है सर्जिकल मेथड। ये सबसे भाई खतरनाक होता है, पहले के टाइम पे कुछ ज्यादा ही चला था ये, क्योंकि इंडिया में प्रोत्साहन राशि दी जाती थी इसके लिए। प्रोत्साहन राशि मतलब क्या कि आप कराने आए हो तो आपको पैसे मिलेंगे, ठीक है, मतलब ऑपरेशन कराने के पैसे मिलेंगे, वो भी कितने हजार रुपए, ग्यारह सौ रुपये, पाँच हजार रुपये, इस तरीके से गवर्नमेंट दिया करती थी पहले। लेकिन अब क्या, अब लोग पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, उन्हें पता है कि भाई हमें कितने अपने जनरेशन को कितने लेवल तक लेके जाना है, अपनी स्पीशीज को कितने आगे तक बढ़ाना है, ठीक है, तो सबको पता है। उसी हिसाब से भाई आजकल लोग अपने प्लानिंग्स को डेवलप करते हैं। और पह, पहले इस मेथड का इस्तेमाल इसलिए किया जाता था क्योंकि किसी भी तरह की भाई चाइल्ड प्लानिंग नहीं की जाती थी, ठीक है, तो इस वजह से इनकी जरूरतें पड़ती थी। तो उसमें क्या होता था कि या तो फीमेल के ट्यूब्स बंद करवा दिए जाते थे या तो मेल के आ, क्या नाम है ट्यूब्स बंद कर दिए जाते थे। अब ट्यूब्स किस तरह की, देखो फीमेल के अंदर ये फिलोपियन ट्यूब को ही क्या कर दिया जाता था, काट के बंद कर दिया जाता था, काट के क्या कर दिया जाता था, बंद कर दिया जाता था। इसलिए इनके सर्जिकल मेथड को कहा जाता था ट्यूबेक्टोमी, हिंदी में स्त्री नसबंदी, स्त्री नसबंदी, और इंग्लिश में ट्यूबेक्टोमी। लेकिन अगर मेल की बात करूं तो मेल में मैंने आपको एक बताया था वास डिफरेंस, जहां से स्पर्म बन के वहां तक जाता था सेमिनल वेसिकल तक। लेकिन भाई स्पर्म बन गया ठीक है, लेकिन सेमिनल वेसिकल तक पहुंचने ही मत दो, मतलब पहले ही वास डिफरेंस को क्या कर दो, काट दो, तो क्या होगा, बात ही खत्म। तो उसे कहा जाता था पुरुष नसबंदी, और हिंदी में कहा जा, इंग्लिश में कहा जाता था वैसेक्टोमी। क्यों वैसेक्टोमी? क्योंकि हम वास डिफरेंस को ही काट के क्या कर देते थे भाई, बंद कर देते थे, ठीक है जी, इस तरीके से। अगला होता है आईयूसीडी, इंटरसेप्ट इंट्रायूट्रिन कंट्रासेप्टिव डिवाइस। मतलब क्या भाई, इसमें क्या होता है आईयूसीडी में कि भाई इसमें क्या करते हैं, जो फीमेल होती है ना वो अपने बॉडी, अपने वेजिना में भाई डिवाइस लगवा लेते हैं, जैसे कॉपर टी, फ्रीडम वाइव, ये सब। इससे क्या होता है कि स्पर्म कभी पहुंच ही नहीं पाता था एग तक, और भाई फीमेल कभी भी प्रेग्नेंट नहीं हो सकती थी। लेकिन जब वो चाहे तब वो उस डिवाइस को निकलवा लेते थे डॉक्टरों के द्वारा, और डॉक्टरों के द्वारा ही लग जाता था, ठीक है। तो वो निकलवा लिया जाता था और उसके बाद फिर वो फीमेल दोबारा प्रेगनेंसी में आ सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से। और लास्ट होता है S T D, sexually transmitted disease. भाई ये डिसीज क्या होती है, जो ज्यादा अपने over than one partner, two partner से अगर भाई कांटेक्ट में आ रहा है तो उसको भाई सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज होने की खतरा होता है, जैसे एड्स, गोनेरा, स्फिल्स, ठीक है भाई। तो इसी के साथ बच्चों आपका ये चैप्टर होता है खत्म, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में इससे नया चैप्टर शुरू करेंगे, 14 सोर्स ऑफ एनर्जी, और बड़ा प्यारा चैप्टर है, बहुत अच्छा चैप्टर है, उसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे। तो चलिए आज के चैप्टर ये खत्म हो गया, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे।